जिस घर में जब क्रिकेट चलता है तब और कुछ नहीं चलता। जिन लोगों के मोबाइल में जब मैच शुरू हो जाता है तो बाकी सब कुछ बंद हो जाता है। ऐसे तमाम क्रिकेटिंग फैंस के लिए हम रोज लेकर आते हैं आने वाले मैचेस के क्रिकेट प्रेडिक्शंस, जहां से आपको पता चलता है कि आपकी फेवरेट टीम जीतने वाली है या आपका फेवरेट प्लेयर कैसा होने वाला है। और ये सारा प्रेडिक्शन आधारित होता है तमाम सारे आंकड़ों पर, चाहे फिर वो हेड टू हेड हो या फिर रीसेंट परफॉर्मेंसेस। सारे आंकड़ों को जब विशेषज्ञ एनालाइज करते हैं तब आपके लिए ये प्रेडिक्शंस लेकर आते हैं। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं Australia tour of India की, जहां पर India vs Australia का पहला टी ट्वेंटी होने वाला है। बेहद ही रोचक मुकाबला ये होने वाला है। 20 सितंबर को यह मुकाबला होगा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम साढ़े सात बजे पंजाब क्रिकेट स्टेडियम मोहाली में। और अगर आप इस मैच के बारे में सब कुछ, सब कुछ यानी कि सब कुछ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा। और इस वीडियो के आखिर तक बने रहने के साथ-साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाकर सब्सक्राइब कीजिए और पास में बना बेल आइकन भी दबाइए ताकि आपको तमाम सारे मैचेस के अपडेट्स मिलते रहें, साथ ही साथ हर मैच का प्रेडिक्शन आपको ठीक टाइम पे मिले। तो इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सबसे दिलचस्प मैच की, Australia tour of India, India versus Australia, जिसको देखने के लिए हर क्रिकेटिंग फैन बेताब रहता है पूरी तरह से। ये मैच जो है Punjab cricket association stadium Mohali में होने वाला है। तो सबसे पहले जानते हैं इस स्टेडियम का हाल, और इस स्टेडियम के हाल जानने से पहले कुछ मैच की डिटेल्स की तरफ भी इशारा करते हैं। इंडिया जो है वो पूरी तरह से तैयार है ऑस्ट्रेलिया से दो दो हाथ करने के लिए, और ये जो टी ट्वेंटी है ये इंडिया को एक बहुत बड़ा मौका मिलने वाला है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज होने वाली है क्योंकि ये दोनों टीमें आने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए पूरी तरह से तैयार हो रही है। ऐसे में ये जो सीरीज है ये एक हाफ ईयरली एग्जाम्स की तरह होगा जो बता देगा कि फाइनल एग्जाम का रिजल्ट कैसा होने वाला है। साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया जो है वो पूरी तरह से डोमिनेट करने का सोच रही है और इंडिया जो है वो वापस से अपने फॉर्म में आने का, वापस से अपने विनिंग वेज में आने का सोच रही है। जो एशिया कप में उसे हार मिली है उस हार का बदला लेने का सोच रही है। तो ये मैच इसलिए बहुत ज्यादा दिलचस्प होने वाला है। बात पंजाब क्रिकेट स्टेडियम की करते हैं। ये स्टेडियम उन्नीस सौ तिरानवे में बना था, तीस हजार लोगों की कैपेसिटी है। पवेलियन एंड जो है वो लगभग सिटी एंड के आसपास होता है, मोहाली में लोकेटेड है। यूटीसी प्लस फाइव थ्री जीरो इसका टाइम जोन है और ये घरेलू मैदान है पंजाब के लिए। फ्लड लाइट्स यहां पर बेहद खूबसूरत है जिससे आप आसानी से डे नाइट मैच का मजा यहां पर ले सकते हैं। आगे और बात करते हैं इस पिच की और डिटेल्स के बारे में जानते हैं। कैपेसिटी लगभग तीस हजार स्पेक्टेटर्स की है और अभी तक ये 14 टेस्ट, 25 ओडीआई और 5 टी ट्वेंटी होस्ट कर चुका है ये ग्राउंड। साथ में अगर बात करें तो ट्रेडिशनली ये जो ग्राउंड था वो फास्ट बॉलर्स के लिए, पेसर्स के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद था, लेकिन पिछले कुछ सालों से देखा गया है कि ये एक बैटिंग पिच बन चुका है जो बैट्समैन को एक पूरा खुला हाथ देता है बहुत जबरदस्त रन बनाने के लिए। साथ ही साथ ये जो सरफेस है ज्यादा फ्लैट है, बैटर्स बहुत एंजॉय करते हैं यहां पर रन बनाने के लिए। हिस्टोरिकली बहुत हाई स्कोरिंग वेन्यू है, 150 तो की एवरेज फर्स्ट इनिंग में आसानी से बन जाती है। टेम्परेचर यहाँ का 32 डिग्री सेंटीग्रेड रहने वाला है, प्रेसिपिटेशन लगभग 20% और ह्यूमिडिटी यहाँ पर अड़सठ फीसदी रहने वाली है। हवाओं की रफ्तार की अगर बात करें तो 6 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यहां पर हवाएं चलने वाली है। आगे बात करते हैं इस पिच के थोड़े स्टैटिस्टिक्स के बारे में। टी ट्वेंटी स्टैटिस्टिक्स की अगर बात करें तो यहां पर टी ट्वेंटी के पांच मैचेस खेले गए हैं, जिसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली दो टीमें जीती है। जिन टीमों ने बल्लेबाजी दूसरी बार चुनी थी, दूसरी चुनी थी वो तीन बार जीती है, टाई एक बार भी नहीं हुआ। औसतन रन यहां पर एक सौ इकहत्तर बने हैं। हाईएस्ट स्कोर जो है वो श्रीलंका ने बनाया है 206 रन 7 विकेट खोकर, और लोएस्ट स्कोर यहां पर दक्षिण अफ्रीका का बना है 150 रन 5 विकेट खोकर। और अगर स्कोरिंग पैटर्न की अगर बात करें तो जो 150 से कम स्कोर यहां पर एक बार बना है, 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच का स्कोर एक बार बना है, 170 से 190 का स्कोर लगभग एक बार बना है और 190 से ऊपर स्कोर यहां पर दो बार बना है। यानी कि साफ-साफ कह सकते हैं बैट्समैन के लिए खुला खेलने वाली ये पिच है, यहां पर बहुत अच्छे रन बनाए जा सकते हैं। ऐसे में जो मुकाबला भी होगा वो भी बेहद दिलचस्प होने वाला है। इंडिया की रीसेंट परफॉर्मेंसेस की बात करें तो लगभग पिछले पांच मैचों में दो मैच इंडिया हार चुका है। latest मैच जो अफगानिस्तान के साथ था वो इंडिया ने 101 रनों से जीता। उससे पहले श्रीलंका से वो हार गई थी छह विकेट से। उससे पहले पाकिस्तान से भी इंडिया हार गई थी पांच विकेट से, लेकिन उससे पहले हांगकांग से 40 रन से जीती थी और पाकिस्तान से लगभग पांच विकेट से इंडिया जीती थी। यानी कि पांच में से तीन मैच इंडिया जीत चुके हैं और लगभग वही पिछला परफॉर्मेंस ऑस्ट्रेलिया का भी रहा है, पांच में से तीन मैच ऑस्ट्रेलिया जीता है। लेटेस्ट जो मैच श्रीलंका के साथ था वो ऑस्ट्रेलिया हार गया था लगभग चार विकेट से। उससे पिछला मैच जो श्रीलंका के साथ था उसमें ऑस्ट्रेलिया की जीत हुई थी तीन विकेट से। उससे पिछला भी श्रीलंका के साथ जो मैच था उसमें दस विकेट से जीत हुई। उससे पहले पाकिस्तान से तीन विकेट से जीत हुई और उससे पहले श्रीलंका से ऑस्ट्रेलिया फिर से हारा था तीन विकेट से। तो यहां पर दोनों की परफॉर्मेंस लगभग बराबर लग रही है। हेड टू हेड की बात करें यानी कि वो मैचेस जब इंडिया और ऑस्ट्रेलिया आपस में भिड़ी थी। वैसे तो आप जानते ही हैं कि T twenty world cup Australia जीत गई थी, लेकिन लास्ट मैच, लास्ट पांच मैचेस की बात करें, सॉरी एशिया कप अभी ऑस्ट्रेलिया जीत गई थी, पांच मैचेस की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो 12 रनों से जीती थी पिछले मैच में। उससे पहले इंडिया जो है वो 6 विकेट से जीती थी, उससे पहले इंडिया 11 रन से जीती थी, उससे पहले ऑस्ट्रेलिया जीती थी और फिर ऑस्ट्रेलिया एक बार जीती थी। तो पांच में से तीन मैचेस ऑस्ट्रेलिया यहां पर जीती है। ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा थोड़ा सा भारी है। आगे अगर हम बात करते हैं कौन कौन इंडिया के playing 11 में से हो सकता है, किसके चांसेस हैं, कौन playing 11 में हो सकता है, तो वो सारे लोग जो Dream 11 पर या फैंटेसी ऐप्स पर अपना लक आजमा रहे हैं, उन सब लोगों के लिए इंफॉर्मेशन बेहद अहम हो सकती है। तो रोहित शर्मा बिल्कुल इस टीम में हो सकते हैं, केएल राहुल जो कि ओपनिंग बैट्समैन है वो इस टीम का हिस्सा बन सकते हैं, विराट कोहली जो जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं वो इस टीम का हिस्सा डेफिनेटली हो सकते हैं, सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी रैंकिंग्स में जो चौथे नंबर पर आ रहे हैं वो हो सकते हैं, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, भुवनेश्वर कुमार, रविचंद्रन अश्विन, युजवेंद्र चहल और जसप्रीत बुमराह, ये वो 11 लोग हैं जो हो सकते हैं इस टीम में। अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की टीम में एरन फिंच जो कि कैप्टन है उनका होना पूरी तरह से संभव है। जोश इंग्लिस यहां पर हो सकते हैं, Steven Smith, Glenn Maxwell, Cameron Green, Matthew Wade, Pat Cummins, Daniel Sams, Josh Hazlewood, Adam Zampa, Kane Richardson, यहां पर 11 वो लोग हो सकते हैं जो इस टीम में संभवतः हो सकते हैं। आगे अगर हम बात करें कि की प्लेयर्स कौन से हैं, यानी कि वो प्लेयर्स जिनके होने से सब कुछ हो सकता है, मैच बन भी सकता है, बिगड़ भी सकता है। अगर फॉर्म में हो तो बन जाएगा, फॉर्म में नहीं हो तो बिगड़ जाएगा। वो सारे लोग जो बहुत ज्यादा अहम रखते हैं इस मैच में, सबसे पहले विराट कोहली जो कि पांच मैचेस में दो सौ छिहत्तर रन बना चुके हैं, 92.00 का बैटिंग एवरेज है और एक सौ पचास पॉइंट पांच एक का स्ट्राइक रेट इनका चल रहा है। भुवनेश्वर कुमार 9 मैचों में 14 विकेट जो ले चुके हैं और 6.47 का इकोनॉमी चल रहा है, 12.85 का स्ट्राइक रेट इनका है। हार्दिक पांड्या 7 मैच में 6 विकेट, 7.33 का इकोनॉमी। तो ये तीन प्लेयर्स तो बेहद खास है। ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो एरोन फिंच 10 मैच में दो सौ बावन रन, ग्लेन मैक्सवेल जो कि 9 मैच में 201 रन दे चुके हैं और जॉश हेजलवुड 7 मैच में 17 विकेट ले चुके हैं। ये सब वो प्लेयर्स हैं जिनके परफॉर्मेंस पर बहुत कुछ निर्भर करता है। तो इंडिया जो है वो इनसे भिड़ने को तैयार है, इसके लिए सब फैंस बेकरार हैं। देखते हैं क्या होगा। और अब Match prediction की बात करते हैं। विराट कोहली जैसा कि हम सब जानते हैं बेहद फॉर्म में चल रहे हैं, उन्होंने दो सौ छिहत्तर रन इन पांच जो ओडीआई थे, टी ट्वेंटी थे एशिया कप पे, उसमें दिए हैं। ऑस्ट्रेलिया जो है वो अभी तक 2007 से इंडिया के खिलाफ एक भी सीरीज नहीं हारा है। तो ये बहुत ज्यादा जो है अवेटेड सीरीज है, लेकिन इंडिया जो है वो मोहाली पिच से उनको एक बहुत विशेष आशीर्वाद मिल चुका है, क्योंकि मोहाली पिच पर वो हमेशा जीते हैं और सारे जो गेम्स हैं, ऑल थ्री गेम्स यानी कि ओडीआई, टेस्ट और टी ट्वेंटी सब जीतते आए हैं। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी जीते हैं और इंडिया की जो विक्ट्रीज है वो स्कोर को चेस करते हुए ज्यादा बनती है। और अभी जब विराट कोहली फॉर्म में है तो बहुत कुछ बदल सकता है और इसलिए हमारा ये प्रेडिक्शन है कि इस मैच में इंडिया जीत सकता है और इंडिया के जीतने के पूरे चांसेस हैं। तो फैंस, क्रिकेट फैंस, हमारा प्रेडिक्शन याद रखिएगा, इंडिया इस मैच को जीत सकती है और इंडियन फैंस जो है वो उतने ही बेकरार हैं और उतनी ही आशाएं इंडियन प्लेयर्स से लगा के रखे हुए हैं। कैसा लगा आपको हमारे प्रेडिक्शन, हमें कमेंट करके बताएं और बताएं कि आने वाले वक्त में आपको और किस तरह का कंटेंट क्रिकेट से जुड़ा हुआ चाहिए। जुड़े रहिए हमारे साथ सभी तरह के प्रेडिक्शंस और अपडेट्स के लिए देखते रहिए Cash_Karle.